Hello mysterious book member, मैं हूं आपका दोस्त मोनू। चलिए खोलते हैं Mysterious Book का आज का बेहद ही खास अंक, जहां पर हम चर्चा करने वाले हैं WWE SmackDown पर। यानी चार अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को हुआ यह SmackDown बेहद ही खास था, क्योंकि यह फॉक्स नेटवर्क पर पहला SmackDown का एपिसोड था और इस दिन SmackDown की बीसवीं एनिवर्सरी मनाई जा रही थी। काफी दिग्गज आए थे, स्टिंग आए थे, Rick fliar आए थे, Hulk hogan आए थे, Goldberg आए थे, इतना ही नहीं Mark Henry भी आए थे। तो आखिर क्या खास था इस SmackDown में, जानेंगे Mysterious Book के इस बेहद ही खास अंक में। चलिए सबसे पहले बात करते हैं स्टिंग की। स्टिंग हमें काफी लंबे समय बाद दिखाई दिए थे और स्टिंग आए भी थे यहाँ पर। स्टिंग को देखकर ऐसा लग रहा था वो अभी भी काफी स्वस्थ हैं और अभी भी उनमें काफी ताकत है और यहाँ पर कोई बवाल नहीं हुआ, स्टिंग पर किसी ने कोई हमला नहीं किया। स्टिंग हमें प्रमोशन करते हुए नजर आए थे। स्टिंग ने SmackDown में बैक स्टेज में ही मजे लिए, वह रिंग के अंदर नहीं आए। इसके साथ ही हमें नजर आए थे बिल गोल्डबर्ग और Mark Henry, दोनों सूट पहन के आए थे और वह भी बैक स्टेज में हमें नजर आए। इसके साथ ही क्राउड के साथ भी वह नजर आए। इसके साथ ही हमें देखने को मिले Hulk hogan. Hulk hogan के साथ ही हमें देखने को मिले नेचर बॉय Rick fliar. इतना ही नहीं, हमें देखने को मिले मिक फॉली और कर्ट एंगल। इन सबके साथ ही इस शो के शुरुआती समय में हमें कंपनी के मालिक विंस मैकमैन भी दिखाई देते हैं। उनके साथ ही नजर आती हैं स्टेफनी मैकमैन। शो में कोई कमी न रह जाए इसलिए विंस मैकमैन आए थे। इतना ही नहीं, शो को जबरदस्त बनाने के लिए उन्होंने काफी जबरदस्त काम किए थे इस शो में। SmackDown के इस खास शो की शुरुआत होती है बैकी लिंच के खास सेगमेंट से। दरअसल जिस समय बैकी लिंच रिंग में आती हैं तो उनके कुछ देर बाद बैरन कॉर्बिन आ जाते हैं। उसके बाद जानी पहचानी धुन बजती है और हमें पता लग जाता है कि आ गए हैं the Rock. W W E hall of famer the Rock ने काफी जबरदस्त एंट्री ली। रॉक को वहां पर क्राउड काफी ज्यादा सपोर्ट कर रहा था, फैंस काफी खुश थे रॉक को देखकर। रॉक जैसे ही रिंग में आते हैं उसके बाद वह रॉक अपने फैंस से कहते हैं कि कई साल पहले उन्होंने कहा था कि वह SmackDown में वापस आएंगे, अब वो अपने फैंस के साथ मिलने के लिए आए हैं। इससे पहले कि रॉक कुछ कहते बैरन कॉर्बिन उन्हें रोक देते हैं। उसके बाद ही रॉक बोलते हैं कि क्या बैरन कॉर्बिन खुद को बड़ा मानते हैं। उसके बाद कुछ देर के बाद बहसबाजी हो जाती है। उसके बाद रॉक बैरन कॉर्बिन को एस टी डी कह देते हैं। इसके बाद यहाँ पर जबरदस्त फाइट हो जाती है। बैकी लिंच भी बैरन कॉर्बिन पर हमला करती है। इतना ही नहीं, दी रॉक उन पर पीपल्स एल्बो भी मार देते हैं। उसके बाद रॉक बॉटम भी उन्हें मार देते हैं। काफी जबरदस्त सेगमेंट था, अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो एक बार आप जरूर देखिए इसे। इन सबके साथ ही केविन ओवेंस और सेन मैकमैन के बीच एक लैडर मैच हमें देखने को मिलता है। यह मैच काफी जबरदस्त चल रहा था। दोनों के दोनों सुपरस्टार एक दूसरे में काफी अच्छे मूव्स का इस्तेमाल कर रहे थे, पर अंत में ऐसा होता है कि best in the world Shane McMahon को केविन ओवेंस लैडर पर पावर बॉम्ब मार देते हैं। उसके बाद केविन ओवेंस ब्रीफकेस को लैडर की मदद से निकाल भी लेते हैं। इसके साथ ही वह अंत में सेन मैकमैन को फायर करने के बाद स्टनर भी मार देते हैं। इसके साथ ही इस मैच के विजेता बन गए थे केविन ओवेंस। इन सबके साथ ही हमें एक टैग टीम मैच देखने को मिलता है, बैकी लिंच और शार्लेट फ्लेयर बनाम साशा बैंक्स और बेली। मैच शुरू होने के बाद सुपरस्टार एक दूसरे पर लात घूसे बरसाने लगे। मैच काफी जबरदस्त चल रहा था, कोई अनुमान नहीं लगा सकता था कि मैच कौन जीतेगा, पर अंत में ऐसा होता है कि शार्लेट फिगर एट की मदद से मैच जीत जाती हैं। इसके साथ ही इस मैच के विजेता बन जाती हैं बैकी लिंच और शार्लेट फ्लेयर। इन सबके साथ ही हमें Roman reigns का भी एक मैच दिखाई देता है, Roman reigns बनाम एरिक रोवन के बीच।
दरअसल पहले Roman reigns एंट्री लेते हैं, उसके बाद वहां पर हमें बहुत सारे रेसलर रिंग साइड में खड़े दिखाई देते हैं। इसके बाद मैच काफी जबरदस्त हो जाता है। कुछ देर के बाद ल्यूक हार्पर भी वहां पर आ जाते हैं और मैच में दखल देने की कोशिश करते हैं, लेकिन वहां पर लंबर जैक्स और डेनियल ब्रायन उन्हें ऐसा करने से रोक देते हैं। इन सबके साथ ही हमें इस मैच में Roman reigns का एक हाई फ्लाइंग मूव भी देखने को मिलता है। अंत में Roman reigns एरिक रोवन को स्पीयर मारकर मैच जीत जाते हैं। अब देखना होगा हेल इन the cell में Roman reigns और डेनियल ब्रायन की टैग टीम क्या कुछ खास करती है। इन सबके साथ ही हमें दिखाई देती है Brock Lesnar की जोरदार एंट्री। दरअसल यहाँ पर कोफी किंगस्टन बनाम Brock Lesnar के बीच भी मैच था। जैसे ही Brock Lesnar एंट्री कर लेते हैं उसके कुछ देर के बाद आते हैं कोफी किंगस्टन। पर यहाँ पर हमें एक खास चीज देखने को मिलती है, जैसे ही मैच शुरू होता है, मैच शुरू होने के पांच सेकंड के अंदर Brock Lesnar मैच जीत जाते हैं। Brock Lesnar कोफी किंगस्टन को सिर्फ एक एफ फाइव मारते हैं, उसके बाद पिन करके मैच जीत जाते हैं। पर जैसे ही वह मैच जीतते हैं उसके बाद आते हैं six one nine master Rey Mysterio. Rey Mysterio के साथ हमें एक यू एफ सी फाइटर दिखाई देते हैं जिनका नाम है केन वेलास्केज। आप यह जान के हिल जाएंगे दोस्तों कि वेलास्केज ही थे जिन्होंने Brock Lesnar को यू एफ सी में हरा डाला था। और यह बताने की जरूरत नहीं होनी चाहिए कि यू एफ सी में Brock Lesnar को हराने वाले बहुत ही कम रेसलर हैं। जैसे ही केन रिंग में एंट्री लेते हैं वह Brock Lesnar पर हमला कर देते हैं। Brock Lesnar थोड़ा हंसते हुए भी दिखाई देते हैं, इतना ही नहीं Brock Lesnar थोड़ा डरे हुए भी दिखाई देते हैं, पर अंत में Brock Lesnar रिंग छोड़कर चले जाते हैं। इस SmackDown में हमें सेथ रॉलिंस और शिंस्के नाकामुरा का भी एक मैच दिखाई देता है, पर अंत में Fiend ब्रे वायट आकर वहां पर सेथ रॉलिंस पर हमला कर देते हैं। वैसे मेरे हिसाब से एक नंबर की SmackDown थी ये। आप लोगों को कैसी लगी है SmackDown कमेंट करके बताना ना भूलें दोस्तों। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। जल्द मिलते हैं Mysterious Book के एक नए रोचक और बेहद ही खास एपिसोड में इसी Mysterious Book के चैनल पे। तब तक रखिए अपना ख्याल। मैं मोनू लेता हूं आप सभी से विदा। नमस्कार।